नमस्कार दोस्तों चैनल क्वेस्ट में आपका स्वागते तो आईए देखते हैं 5 अगर्ष्ट 2022 का कोरोनार कोरोणपति के एपिसोड में क्या-क्या सवाल पुछेगे और उनके जबाब भी जान लेते हैं पार्ष्ट कोस्टिन अट सी लेवल अट हाव मेनी डिग्री सेंटीग्रेड डॉज वाटर बॉयल सी लेवल याने समंदर तल में पानी कितने डिग्री सेंटीग्रेड में उबलता हैं इसका आंसर है हंड्रेड डिग्री और चार पहे वाले यानों के सामने बाला ग्लास स्क्रीन को क्या बोलते हैं? इसका आंसर है विंडो सिल्ड नेस्ट कोस्टिन, रिलीजड इन टू पार्स इन टू थोज़ज़न एंटिन दी फिलिम भाई व्यत्ति की वली इस बेस्ट अन्द लाइफ अप विच लेजेंडरी राइटर? दो हजार उनिस में दो भाग में मुक्तिलाब क्या हुआ फिलिम भाई व्यत्ति की वली किस लेखक के जीवन पर आधारी थे? इसका आंसर है पिल देशपंडे नेस्ट कोश्चिन वो ओन दो मेंस टाइटल अर दो फ्रेंच ओपन इन टू थोज़ज़न टूटिट्टिटू? दो हजार पाईस का फ्रेंच ओपन में पूरुष विभाग में कौन खिताब जीते थे? इसका आंसर है राफेल नाडल दो हजार बैस में आयो जीत फ्रेंच ओपन का टाइटल राफेल नाडल नहीं जीता नेस्ट कोश्चिन इसका आंसर है आंखे याने आईज नेस्ट कोश्चिन इसका इसका आंसर था भूपाली नेस्ट कोश्चिन अकुला जिले में स्थित साहनूर फट नननला फट की नाम से भी मसूरे नेस्ट कोश्चिन फॉक म्यूजिक सिंगर मामे खान सीन इन फोटोग्राफ बिलंग्स तो हिस स्टेट लोग गायक मामे खान जो की फोटोग्राफ में है कौन से देश के कौन से राज्जे के है इसका आंसर है राजस्थान मामे खान इंडियन स्टेट राजस्थान के है नेस्ट कोश्चिन वाडा कोलम राइस और वाइट ओनियन विच गड़ जी आ टैग इन अक्टवर 2021 बिलंग्स तो हिस स्टेट दो हजार इकिस अक्टवर में जी आ टैग प्राप्त वाडा कोलम चावल और साफेथ प्याच किस राज के है इसका अंसर है महराष्ट्रा नेस्ट कोस्टिन वो इस अंडियन बैस्मान to score a century in the first inning and a double century in the second inning of the same test वो कौन सी भारतिय बल्लेबाज है जो की एक ही test में पहले इनिंग में century और दूसरे इनिंग में double century यहने दो सरन बनाए इसका आंसर है सुनिल गवाशकर नेस्ट कोस्टिन इस फस्टेस्ट फिंगर फस्ट कोस्टिन और इस चरेक्टर्स प्रम्हावारत अकडिंग तो अर्डर इनिष्ट वेर बर्न महावारत के इन किर्दारों को उनके जनमकाल के अनसर सजाए जो पहले जनम लिए वो पहले आना चाहिए इसका अंसर है C उसके बाद बिश्म उसके बाद अर्जुन और अखिर में अभिमानु का जनम हुआ था Next Question Which of the following preparations does not involve the user price इन में से किसको बनाने के लिए चावल का इस्तमाल नहीं होता इसका आंसर है C पलाव दाल किच्डी और पंगुल को बनाने के लिए चावल का इस्तमाल होता है Next Question Which of the following is not a synonym for sky इन में से कौन आकास का परेवाची सब्द नहीं है इसका अंसर है खग अंबर, नव और गगन आकास के परेवाची सब्द है खग उन में से अलग है खग माने पक्सी होता है Next Question Which of these is a Marathi term for a kind of tooth इन में से कौन सा दांत का एक प्रकार है इसका आंसर है अकाल दाढ़ नेस्ट कोस्टिन नेस्ट कोस्टिन आइइन्टिफाई दा प्लाट इन दा फोटोग्राफ फोटोग्राफ में दिखाए गया पोधे को पेचाने इसका आंसर है जांट कालो ट्रोपे Next Question Which name of Lord Krishna is also the name of a National Park in Madhya Pradesh भगवान Krishna के नाम पर कौन सा पार्क मध्यम प्रदस में है इसका आंसर है कान्हा मध्यम प्रदस में कान्हा नेशनल पार्क है Next Question Who founded the D-Addiction Center Mukhtangana in Pune पुने में स्थित नसा मुक्त अनुष्ठान मुक्तांगन किसके द्वरा स्थापित किया गया इसका आंसर है डक्टर अनिल अप्चट Next Question Which of these countries आज फिल्ड हकी आज इस नेशनल स्पोर्ट फिल्ड हकी इन में से कौन सी देश का राष्ट्रिय ख्यल है इसका आंसर है पाकिस्थान Next Question Who among these was also called कौटिल्य and was the another name of was the author of अर्थशास्ट्र इन में से कौन कौटिल्य की नाम से जाने जाते जो की अर्थशास्ट्र के लेख़क है इसका आंसर है चानक्या चानक्या was also called कौटिल्य and was the author of अर्थशास्ट्र Next Question Who was the founder editor of the लोकमात ग्रूप अप निउस्पेपर्स इन में से कौन लोकमात सम्हा के अख़बारों के संस्थापक संपादक है इसका आंसर है जवाहल डारडा इसका आंसर है 26 नवेंबर भारत में 26 नवेंबर को स्वंविधन दिवस मनाय जाता Next Question On 15th February 2017 How many satellites from Shriharikota were launched in a single flight by ISRO 15 February 2017 में ISRO के द्वारा Shriharikota से कितने सैटलेट एक साथ launch क्या गया एक साथ प्रख्यपित क्या गया इसका आंसर है 104 याने 104 दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए अप लोग को धन्यवाद अगर वीडियो अच्छी लगी तो कॉमेंट और लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेयर करने के लिए ना भूले धन्यवाद